नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel APC academy पर। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं TET 2012 में पूछे गए हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया है? ऑप्शंस है हमारे पास राजा राम मोहन रॉय, स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस या फिर विवेकानंद। करेक्ट आंसर रहेगा स्वामी दयानंद सरस्वती। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया है? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। और स्वामी दयानंद सरस्वती से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो और बनता है वो है आर्य समाज की स्थापना किसने की है? तो आर्य समाज की स्थापना 1875 में दयानंद सरस्वती ने की है बंबई में। और इनकी जो सबसे फेमस बुक है उसका नाम है सत्यार्थ प्रकाश। इसके अलावा स्वामी दयानंद सरस्वती ने शुद्धि कार्यक्रम भी चलाया था। अब ये शुद्धि कार्यक्रम क्या था? ऐसे लोग जिन्होंने हिंदू धर्म को छोड़कर कोई दूसरा धर्म अडॉप्ट कर लिया था, उनको फिर से हिंदू धर्म में लाने के लिए दयानंद सरस्वती के द्वारा ये शुद्धि कार्यक्रम चलाया गया था। इसके अलावा स्वामी दयानंद सरस्वती को ही भारत का मार्टिन लूथर भी बोला जाता है। मार्टिन लूथर किसे बोलते हैं भारत का? तो स्वामी दयानंद सरस्वती को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कुतुब मीनार का निर्माण पूरा किया गया था नसीरुद्दीन द्वारा, इल्तुतमिश द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा या फिर बलबन के द्वारा। करेक्ट आंसर रहेगा इल्तुतमिश द्वारा। कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसके समय में पूरा हुआ है? इल्तुतमिश के समय में। अगर हम बात करें कुतुब मीनार की तो इसका निर्माण कार्य शुरू किया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा 1199 ईस्वी में, लेकिन वो सिर्फ इसका आधार कार्य ही पूरा करवाए थे। और बाद में इल्तुतमिश के समय में कुतुब मीनार पूरी तरह से बनकर तैयार हुई और उस टाइम पर कुतुब मीनार में 4 मंजिलें हुआ करती थी। बाद में फिरोज शाह तुगलक ने कुतुब मीनार की 5वीं यानी कि आखिरी मंजिल का निर्माण करवाया था। यानी कि 3 क्वेश्चन बन रहे हैं आप लोगों के यहाँ से। सबसे पहला कि कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसके समय में शुरू हुआ? ऐबक के। यानी कि अगर ये पूछा जाए कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया है तब भी आंसर क्या होगा? ऐबक ने। फिर पूछा जाता है किसके समय में ये कार्य पूरा हुआ है, तो इल्तुतमिश के समय में। थर्ड क्वेश्चन बनता है कि 5वीं मंजिल का निर्माण कार्य किसने पूरा करवाया, या फिर पूछा जाता है अंतिम रूप से कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने पूरा करवाया, तो आंसर रहेगा फिरोज शाह तुगलक ने, जिसने की 5वीं मंजिल बनवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, पाणिनि एक प्रसिद्ध विद्वान थे। ऑप्शन है हमारे पास भाषा व्याकरण के, आयुर्वेद के, ज्योतिष के या फिर जीव विज्ञान के। करेक्ट आंसर रहेगा भाषा और व्याकरण के। पाणिनि जो थे संस्कृत भाषा के एक बहुत बड़े वैयाकरण हुए हैं और नंद वंश के संस्थापक महापद्मनंद के दरबारी विद्वान थे और साथ ही साथ उनके बहुत अच्छे दोस्त भी थे। पाणिनि के द्वारा लिखी गई है बुक अष्टाध्यायी, जो कि संस्कृत का सबसे पुराना व्याकरण है। तो पाणिनि किसके कंटेम्प्रेरी है, किसके समकालीन है, अगर ये पूछा जाए तो महापद्मनंद के हैं। और इनके द्वारा जो बुक लिखी गई है उसका नाम है अष्टाध्यायी, जो कि संस्कृत का सबसे पुराना व्याकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर चढ़ाई की थी 1009 ईस्वी में, 1018 ईस्वी में, 1025 में या फिर 1026 ईस्वी में। करेक्ट आंसर रहेगा 1025 ईस्वी में। महमूद गजनवी ने 1025 ईस्वी में सोमनाथ के मंदिर पर अटैक किया है। और ये सोमनाथ का मंदिर है कहाँ पर? तो ये है गुजरात में, जो कि भगवान शिव को डेडिकेट किया गया है। और महमूद गजनवी को जो सबसे ज्यादा धन मिला था वो भी इसी मंदिर से मिला है और यही गजनवी का सबसे प्रसिद्ध आक्रमण भी माना जाता है। इसके अलावा अरब यात्री अल्बेरूनी ने इस अपने यात्रा वृत्तांत में इस मंदिर के बारे में लिखा हुआ है और गजनवी के अटैक के बारे में भी थोड़ा बहुत जिक्र किया गया है। और जब महमूद गजनवी ने अटैक किया था गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर, उस समय गुजरात में चालुक्य सोलंकी वंश का राजा भीम फर्स्ट रूल कर रहा था। यानी कि जब गजनवी अटैक कर रहा था सोमनाथ मंदिर पर, उस समय वहां पर किसका शासन हुआ करता था? तो भीम प्रथम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल ने बंगाल का विभाजन किया था? ऑप्शंस है हमारे पास Warren Hastings, Lord Canning, Lord Curzon या फिर लॉर्ड हॉर्डिक्स। करेक्ट आंसर रहेगा लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन किया पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल में, और उन्होंने रीजन ये दिया था कि बंगाल बहुत बड़ा प्रांत है जिसका शासन प्रशासन चलाना मुश्किल हो रहा है, इसलिए हम बंगाल का विभाजन कर रहे हैं दो भागों में। अगर हम बात करें बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की, तो ये अनाउंसमेंट की गई थी 19 जुलाई 1905 को, लेकिन जो बंगाल विभाजन लागू हुआ है प्रॉपरली वो हुआ है 16 अक्टूबर 1905 को, और इसे बंग भंग के नाम से भी जाना जाता है। बाद में बहुत सारे आंदोलन हुए इस बंगाल विभाजन के खिलाफ, और इन्हीं आंदोलनों का क्या परिणाम निकला कि फाइनली अंग्रेजों को इस विभाजन को कैंसिल करना पड़ा था और 1911 ईस्वी में लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के शासनकाल में बंगाल विभाजन को रद्द किया गया था या कैंसिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहमनी साम्राज्य का संस्थापक था। बहमनी दक्षिण भारत का एक मुस्लिम साम्राज्य हुआ करता था, तो बहमनी साम्राज्य का संस्थापक था। आंसर है, सॉरी ऑप्शंस है हमारे पास महमूद शाह, महमूद गवन, मुहम्मद कुली कुतुब शाह या फिर अलाउद्दीन बहमन शाह। करेक्ट आंसर रहेगा अलाउद्दीन बहमन शाह। यानी कि बहमनी साम्राज्य की स्थापना किसने की है? अलाउद्दीन बहमनी ने, सॉरी अलाउद्दीन बहमन शाह ने की है। और कब की है? 1347 में, 1347 ईस्वी में की है। और बाद में जब बहमनी साम्राज्य का विभाजन हुआ था तो इससे 5 नए स्वतंत्र राज्य बने थे, जिसमें शामिल है बीजापुर, वरार, बीदर, गोलकुंडा और अहमदनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच में हुई है? ऑप्शंस है हमारे पास अकबर और हेमू के बीच में, बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में, हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में, अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में। करेक्ट आंसर रहेगा अकबर और हेमू के बीच में। पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 को अकबर और हेमू के बीच में हुई थी।
हेमू, जिसे कि हेमचंद्र विक्रमादित्य भी कहा जाता है। हेमू जो था या हेमचंद्र विक्रमादित्य जो था, ये भारत का अंतिम शासक था जिसने कि विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी और ये विक्रमादित्य की उपाधि धारण करने वाला 14वां शासक था भारत का। और इस पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर की जीत हुई थी, जो कि काफी ज्यादा निर्णायक जीत हम बोल सकते हैं अकबर के लिए मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो के विशाल मंदिर किन शासकों के द्वारा निर्मित किए गए थे? सबसे पहली बात आप लोगों को ये याद रखनी है कि खजुराहो में कोई एक मंदिर नहीं है, बल्कि यह मंदिरों का समूह है, बहुत सारे मंदिर है यहाँ पर। तो क्वेश्चन ये पूछा गया है कि खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किन शासकों के द्वारा किया गया है या किस वंश के शासकों के द्वारा किया गया है। ऑप्शंस है गुजरात का सोलंकी वंश, मालवा का परमार वंश, बुंदेलखंड के चंदेल या फिर अजमेर के चौहान। करेक्ट आंसर रहेगा बुंदेलखंड के चंदेल। चंदेल वंश के राजाओं के द्वारा अलग अलग समय पर ये मंदिर बनाए गए हैं। और खजुराहो के मंदिर है कहाँ पर? तो ये है मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में। और अगर हम बात करें इन मंदिरों के बारे में तो यहाँ पर हिंदू मंदिर भी है। हिंदू मंदिरों में जैसे शैव धर्म को डेडिकेट किए गए मंदिर है, वैष्णव धर्म को डेडिकेट किए गए मंदिर है और साथ ही साथ यहाँ पर जैन मंदिर भी है। एग्जाम में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि खजुराहो के मंदिरों में किस धर्म से रिलेटेड मंदिर नहीं है, तो ध्यान रखना है बौद्ध धर्म से रिलेटेड यहाँ पर कोई भी मंदिर नहीं बनाया गया है, ठीक है। इसके अलावा खजुराहो के मंदिरों में जो सबसे फेमस है वो है कंदरिया महादेव का मंदिर। और ये जो कंदरिया महादेव का मंदिर है इसका निर्माण करवाया गया है राजा धंग के द्वारा, जो कि चंदेल वंश का ही था। और कब करवाया गया है? 999 ईस्वी में धंग ने। कंदरिया महादेव का मंदिर 999 ईस्वी में धंग के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष पाए जाते हैं लोथल में, कालीबंगा में, रोपड़ से, चहुंदड़ों से। तो लोथल है गुजरात में, रोपड़ है पंजाब में, चहुंदड़ो है पाकिस्तान में। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? कालीबंगा। कालीबंगा मीनिंग क्या है इसका? काले रंग की चूड़ियां। ये जगह जो है वो राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है और यहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता के काफी ज्यादा एविडेंसेस हम लोगों को मिलते हैं। अमलानंद घोष ने इस साइट की खोज की थी, जबकि यहाँ पर जो उत्खनन कार्य करवाया गया था, उत्खनन कार्य का मतलब है कि यहाँ पर जो प्रॉपरली खुदाई करवाई गई है वो बीबी लाल और वीके थापर के द्वारा करवाई गई है। और यहाँ से खुदाई करने पर हमें जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है और साथ ही साथ यहाँ पर हमें अलंकृत ईंटें भी खुदाई से मिली है। अलंकृत ईंटों का मतलब ये है कि ऐसी ईंटें जिसके ऊपर थोड़ी बहुत डिजाइनिंग की गई हो। तो अलंकृत ईंटें और जुते हुए खेत के साक्ष्य हमें कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से मिले हैं, जो कि है राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में, घग्गर नदी के किनारे है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम समाचार पत्र प्रकाशित हुआ था। आंसर है, सॉरी ऑप्शंस है सोम प्रकाश, संवाद कौमुदी, हिंदुस्तान और बंगाल गजट। करेक्ट आंसर रहेगा बंगाल गजट। भारत में प्रकाशित किया गया पहला समाचार पत्र था बंगाल गजट, जिसका प्रकाशन जेम्स अगस्टस हिक्की के द्वारा 1780 ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग्स के शासनकाल में किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गुप्तकालीन साहित्यिक व्यक्ति को की तुलना शेक्सपियर के साथ की जाती है? इन शॉर्ट हम ये बोल सकते हैं कि भारत का शेक्सपियर किसे बोला जाता है। ऑप्शंस है हमारे पास भारवी, विशाखादत्त, कालिदास या फिर भवभूति। आंसर रहेगा कालिदास। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है या किस विद्वान के साथ, सॉरी किस विद्वान की तुलना कालिदास, सॉरी किस विद्वान की तुलना शेक्सपियर के साथ की जाती है, तो वो की जाती है कालिदास की। तो भारत का शेक्सपियर बोला जाता है इनको। बहुत ही विख्यात नाटककार थे, बहुत सारी बुक्स इन्होंने लिखी है और साथ ही साथ ये चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी विद्वान थे और इन्होंने इनकी जो सबसे फेमस बुक है उसका नाम है अभिज्ञान शाकुंतलम। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नवरत्न हुआ करते थे और उन्हीं नवरत्नों में से एक हुआ करते थे कालिदास और उनकी जो सबसे फेमस बुक है वो है अभिज्ञान शाकुंतलम। इसके अलावा एक और बुक आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, नाम है मालविका अग्निमित्र। मालविका अग्निमित्र के राइटर भी कालिदास है और इस नाटक में जो मेन कैरेक्टर है या हम बोल सकते हैं जो नायक है इस नाटक का, उसका नाम है अग्निमित्र, जो कि शुंग वंश का राजा हुआ करता था। अग्निमित्र और उनकी वाइफ मालविका की स्टोरी है, इसलिए नाटक का नाम भी क्या है, मालविका अग्निमित्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी के द्वारा करो या मरो का नारा कब दिया गया था? असहयोग आंदोलन के दौरान, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान या फिर औद्योगिक सत्याग्रह के दौरान? करेक्ट आंसर रहेगा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया था और ये जो भारत छोड़ो आंदोलन था, इसी आंदोलन का दूसरा नाम क्या है? अगस्त क्रांति है। भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान भारत में ब्रिटिश शासन को समाप्त करने की मांग को लेकर और 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी ने ये नारा दिया था और इसी दिन यानी कि 8 अगस्त को ही महात्मा गांधी ने सारी की सारी अनाउंसमेंट कर दी थी कि आगे चलकर ये जो आंदोलन है उसे किस तरह से कंटिन्यू किया जाएगा। और महात्मा गांधी ने ये भी कहा था कि इस बार आपका कोई लीडर नहीं है, कोई नेता नहीं है, आप खुद अपने नेता है। और इस नारे का प्रयोग जो किया गया था वो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही किया गया था और गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया अंतिम आंदोलन है भारत छोड़ो आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? ऑप्शंस है हमारे पास चंद्रगुप्त फर्स्ट, चंद्रगुप्त सेकंड, हर्षवर्धन या फिर रुद्रदमन। करेक्ट आंसर रहेगा हर्षवर्धन। किसके समय में ह्वेनसांग भारत आया है? तो हर्षवर्धन के समय में। चीनी यात्री था ह्वेनसांग, चाइना से आया था। कहते हैं कि जब इसने चाइना के सम्राट से परमिशन मांगी यात्रा करने की तो नहीं मिली थी, तो ये छिपते छिपाते पहुंच आए थे यहाँ पर भी और दूसरे देशों में भी गए थे। लेकिन जब ये अपनी यात्रा कंप्लीट करने के बाद अपने देश वापस पहुंचे थे तो वहां के सम्राट ने इनका स्वागत किया था, सम्मान किया था। ठीक है, तो चीनी यात्री थे ह्वेनसांग और इन्होंने जो बुक लिखी है उसका नाम है सीयू की। और इसके अलावा हर्षवर्धन के द्वारा कन्नौज में एक धर्म सभा का आयोजन किया गया था जिसका उद्देश्य था महायान शाखा के सिद्धांतों का प्रचार करना। और ये जो कन्नौज की धर्म सभा थी इसकी अध्यक्षता भी किसने की थी? ह्वेनसांग ने ही की थी। इसके अलावा ह्वेनसांग जो था उसने नालंदा यूनिवर्सिटी में भी अध्ययन कार्य किया है और जब वो नालंदा यूनिवर्सिटी में थे उस टाइम पर यूनिवर्सिटी के कुलपति आचार्य शीलभद्र हुआ करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मनसबदारी प्रथा प्रारंभ की गई थी। ऑप्शंस है शेरशाह सूरी के द्वारा, अकबर के द्वारा, औरंगजेब के द्वारा या फिर बहादुर शाह के द्वारा। करेक्ट आंसर रहेगा अकबर के द्वारा। मनसबदारी प्रथा को लागू किया गया है अकबर के द्वारा और ये जो थी मुगल साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था हुआ करती थी एक तरह से। मनसब अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है रैंक, पद या फिर ओहदा। और अगर बात की जाए कि मुगल काल में सबसे ज्यादा हिंदू मनसबदार किसके समय में हुआ करते थे, तो सबसे ज्यादा हिंदू मनसबदार थे औरंगजेब के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वीराज चौहान को किसने पराजित किया था? ऑप्शंस है हमारे पास बलबन ने, महमूद गजनवी ने, मोहम्मद गौरी ने या फिर इल्तुतमिश ने। करेक्ट आंसर रहेगा मोहम्मद गौरी ने। मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान के साथ दो लड़ाइयां लड़ी है जिनको क्या बोला जाता है? तराइन की लड़ाइयां। ठीक है, दो हुई है। तो फर्स्ट जो लड़ाई हुई है तराइन की वो हुई है 1191 में, 1191 ईस्वी में, और जो दूसरी लड़ाई हुई है वो हुई है 1192 ईस्वी में। पहली लड़ाई दूसरी लड़ाई हुई दोनों किसके बीच में है? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच में, यानी कि पृथ्वीराज चौहान के बीच में। पहली लड़ाई में जो जीत हुई थी वो हुई थी पृथ्वीराज तृतीय की, या फिर हम बोल सकते हैं पृथ्वीराज चौहान की। जबकि दूसरी लड़ाई में किसकी जीत हुई थी? तो दूसरी लड़ाई में जीते थे मोहम्मद गौरी। ठीक है, तो तराइन की दूसरी लड़ाई में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को हराया था। और इसके अलावा जो तराइन की लड़ाई थी उस दौरान पृथ्वीराज तृतीय का सेनापति कौन हुआ करता था? तो पृथ्वीराज तृतीय का सेनापति था खांडेराव। ठीक है, तराइन की लड़ाई के समय पृथ्वीराज तृतीय का सेनापति कौन था? खांडेराव था। और तराइन की लड़ाई भारत में इस्लामी विजय के तौर पर एक ऐतिहासिक घटना मानी जाती है। क्यों? क्योंकि इसी के बाद अब भारत में धीरे धीरे इस्लाम धर्म, या हम बोल सकते हैं इस्लाम धर्म के लोग अपनी विजय यहाँ पर प्राप्त करेंगे प्रॉपरली। ठीक है, नेक्स्ट रहेगा, भारत का समुद्री मार्ग किसने खोजा था? यानी कि भारत आने वाले समुद्री रास्ते की खोज किसने की थी? अंग्रेजों ने, फ्रेंच ने यानी कि फ्रांसीसियों ने, पुर्तगालियों ने या फिर डचों ने। करेक्ट आंसर रहेगा पुर्तगालियों ने। भारत आने का समुद्री रास्ता किसने खोजा था? तो पुर्तगालियों ने खोजा था। और उस टाइम पर कौन थे पुर्तगाल में जो कि बहुत ही ज्यादा प्रोत्साहन देते थे इस तरह की भौगोलिक खोजों को? तो उनका नाम था हेनरी the navigator. इन्होंने भौगोलिक खोजों को बहुत ही ज्यादा प्रोत्साहन दिया है और नेविगेशन के क्षेत्र में इनकी रुचि और उत्साह के कारण ही इन्हें हेनरी the navigator कहा जाता है।
1498 ईस्वी में एक पुर्तगाली नाविक था जिसका नाम है वास्को डी गामा, जो कि केप ऑफ गुड होप को क्रॉस करते हुए भारत में पहुंचा और सबसे पहले ये कहां पर पहुंचा था? कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था। और कालीकट के हिंदू शासक जमोरिन ने इसका बहुत ही गर्मजोशी के साथ स्वागत भी किया था। और दूसरी बात जो आपको याद रखनी है वास्को डी गामा के बारे में कि जो वास्को डी गामा था इसकी डेथ भी कहां पर हुई है? तो इसकी मृत्यु भी हुई है भारत में ही। ठीक है, इसकी डेथ भी कहां पर हुई है? भारत में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, आईन ने अकबरी लिखी गई है। ऑप्शन है अकबर के द्वारा, फैजी के द्वारा, अबुल फजल के द्वारा या फिर राजा टोडरमल के द्वारा। और करेक्ट आंसर रहेगा अबुल फजल के द्वारा। आईन ए अकबरी के लेखक कौन है? तो अबुल फजल है। और ये 18वीं शताब्दी का एक बहुत ही 16वीं शताब्दी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है। फारसी भाषा में लिखा गया है क्योंकि अकबर के समय पर राजभाषा ही कौन सी हुआ करती थी? फारसी हुआ करती थी। इसके अलावा अबुल फजल के द्वारा ही एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक जो लिखी गई है अकबरनामा। हालांकि अकबरनामा का ही एक पार्ट है ये आईन ए अकबरी, लेकिन एग्जाम में अलग अलग पूछ लिया जाता है कि आईन ए अकबरी किसने लिखा है या अकबरनामा किसने लिखा है। तो ये दोनों के दोनों पार्ट ही किसके द्वारा लिखे गए हैं? अबुल फजल के द्वारा लिखे गए हैं। तो ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel APC academy को। Thank you.